हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्राचीन भूले बिसरे स्पिरिचुअल उपायों के बारे में, जो कि आपके जीवन में यानी कि आज के जो लाइफ के चैलेंजेस है उसको सॉल्व करने में मदद करेंगे। कैसे हमारे पूर्वज पॉजिटिविटी लाने के लिए और प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इन उपायों का इस्तेमाल करते थे, क्या आप ये जानना चाहते हैं? तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। नमस्कार, मैं इंदु आहूजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं चार टॉपिक्स के बारे में बताने वाली हूँ। पहला होगा नेगेटिविटी रिमूवल के बारे में, यानी कि आपके घर में हमेशा पॉजिटिविटी बनी रहे, घर में सुख शांति बनी रहे। दूसरा हम बात करेंगे आपकी सेहत के बारे में, सेहत कैसी अच्छी रहनी चाहिए। तीसरा हम बात करेंगे रिलेशनशिप को लेके, और चौथा हम बात करेंगे पैसे को लेके। तो ये रेमेडीज बहुत ही ज्यादा पावरफुल है जो कि प्राचीन में फॉलो की जाती थी हमेशा पूर्वजों के द्वारा, लेकिन आज के मॉडर्न के जमाने में आप उसको किस तरीके से अपने जो फास्ट लाइफ है उसको कैसे फॉलो कर सकते हैं और उतने इफेक्ट के साथ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नेगेटिविटी रिमूवल के बारे में। नेगेटिविटी रिमूवल के बारे में आपको गूगल और धूप से रिलेटेड मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ और हवन आपको छोटा सा करना होगा। जरूरी नहीं कि आप ये सब कुछ करें। अब जब पहले जमाने में जब हवन होता था वो प्रॉपर तरीके से होता था, आज भी करते हैं, लेकिन अगर आप ये करना चाहते हैं तो मिनी हवन भी आप कर सकते हैं। हर अमावस अमावस आप शाम को या शाम के बाद भी अगर ये महीने में एक बार भी करते हैं तो इससे आप परिवर्तन देख पाएंगे। आप क्या कर सकते हैं, गूगल और धूप को लेके अलग से आप जला के इसका घर में धुआं कर सकते हैं। और हवन कुंड के लिए आप कोई भी आप नीचे बर्तन ले लीजिए या छोटा सा हवन कुंड आप एक लेके रख ही लीजिए, जो कि पूजा की दुकान पे या ऑनलाइन आपको मिल जाएगा। अगर आपको हवन सामग्री नहीं बनानी है तो आप क्या कर सकते हैं कि रेडीमेड आजकल तो देखिए हवन की सामग्री का पूरा पैकेट ही आ जाता है, तो आपको कपूर जलाना है, आप चाहे तो धूप भी जला सकते हैं और थोड़ा सा बस स्वाहा स्वाहा बोलते हुए भी या म-, कोई भी मंत्र जाप, जैसे महामृत्युंजय मंत्र का जाप हो गया या गायत्री मंत्र का जाप हो गया, ये बोलते हुए आप केवल ग्यारह बार भी आहुति देते हैं या कोई भी ईश्वर का जिस भी गुरु को आप मानते हैं उनका नाम लेते भी अगर आप केवल ऐसे ग्यारह बार या तीन बार भी डाल देते हैं तो इट्स मोर देन इनफ। हर एक मेंबर भी अगर अपने हाथ से ही आहुति देता है तो इससे भी घर में सुख शांति बरकरार बनी रहती है। आप उनके नाम से भी ऐसा कर सकते हैं। सेकेंड चीज जो आप यहाँ पे कर सकते हैं वो कर सकते हैं नमक और कपूर का उपाय। थोड़ा सा आपको यहाँ पे सेंधा नमक ले लेना है या तो समुद्री नमक लेना है, उसके ऊपर आपको कपूर रख के जलाना है। और जितने भी आपके घर के कॉर्नर्स हैं, ठीक है, हर कमरे के जो कॉर्नर्स हैं और जो अंधेरी जगह है, जैसे कि स्टोरेज हो गए, स्टोर रूम हो गया, वहां के दरवाजे खोल के वहां पे इसका धुआं करना है। आप ये चाहे तो अमावस्या वाले दिन भी कर सकते हैं या कोई भी दिन इसको कर सकते हैं, या सैटरडे वाले दिन भी करेंगे महीने में एक बार, तो it's more than enough. Second remedy हम बात करेंगे हेल्थ से लेके। बिना वजह ही मान लो कि आपके अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस भी हो जाते हैं हेल्थ से रिलेटेड, कई बार रिपोर्ट्स भी एकदम सही सलामत आती है, उसके बावजूद भी कुछ ना कुछ हमेशा प्रॉब्लम्स आए दिन बनी ही रहती है, तो फिर ये रेमेडी को आप कर लीजिएगा। आप किसी और के नाम से भी ये घर में आप कर सकते हैं।
आपको इसमें क्या करना है, सबसे पहला आपको क्या करना है, घी का दीपक जलाना है और ये आपको सनराइज के टाइम पे जलाना है डेली। मिनिमम एटलीस्ट 21 दिन तक आप जरूर से कर लीजिएगा। अगर पीरियड्स आए तो स्किप करके आप आगे कंटिन्यू इसको कर सकते हैं। मिनिमम 21 डेज, उससे ज्यादा भी आप ये कर सकते हैं। जब सूरज उग रहा होगा उसी वक्त आपको घर में ये दिया जलाना है आपको ईस्ट की तरफ। लेकिन अगर मान लो कि आपकी उस तरफ खिड़की नहीं आ रही है तो इस डायरेक्शन में भी आप ये जला सकते हैं। पूजा स्थान पे अलग होगा या अलग से पूर्व दिशा में आप अलग से दिया ये जलाएंगे। दिया आप कोई भी ले सकते हैं, लेकिन वो गाय का घी अगर होगा तो बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। और जब आप ये दीपक जलाएं तो उस वक्त आप गायत्री मंत्र का जाप करें। एटलीस्ट आप एक मिनट या दो मिनट के लिए करें या एक माला गायत्री मंत्र का जाप तो आप जरूर से करें, ये मन में अफर्मेशन करते हुए कि हेल्थ अब अच्छी होती चली जा रही है या पॉजिटिव रिजल्ट्स आते चले जा रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हैं। सेकेंड रेमेडी जो है वो खुद से करेंगे, मतलब जिनको भी हेल्थ इश्यू अगर वो खुद से करेंगे तो बहुत अच्छा है, या अगर आप चाहते हैं कि आपको मन की शांति मिले तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। जो अक्सर पूर्वज फॉलो करते थे, अभी भी बहुत लोग इसको फॉलो करते हैं, वो है ताम्र जल। ताम्र जल का मतलब होता है कि कॉपर का जो तांबे का जो जग होता है या जो लोटा होता है उसमें पानी भर के रात भर रखना है और सुबह उठते ही इस पानी को पी लेना है। ठीक है, और जब पानी पी रहे होंगे तो पानी पीते वक्त उसमें पॉजिटिव अफर्मेशन ये देना है कि अब मेरा दिन बहुत शुभ जा रहा है, मेरी सेहत अच्छी रहने लगी है, मेरे साथ सब कुछ अच्छा होता चला जा रहा है। बस इतना ही बोलना है पॉजिटिव अफर्मेशन के साथ। आप ये अफर्मेशन देके आप चाहें तो घर के मेंबर्स को भी ये पानी पिला सकते हैं। अब हम बात करेंगे रिलेशनशिप के बारे में। पति पत्नी में अगर बहुत ज़्यादा अनबन चल रही है, किसी तरह की कोई दिक्कत है तो आप ये रेमेडीज को कर सकते हैं। मैं दो रेमेडी आपको बताने जा रही हूँ, आप कोई भी एक कर सकते हैं। पहला, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि आपको एक ग्लास में पानी लेना है और ये आपको फ्राइडे फ्राइडे ही करना है और उसके आगे आपको मंत्र बोलना है, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम नमः। ठीक है, इस मंत्र का जाप आप चाहें तो एक माला कर सकते हैं, आप 11 बार, 21 बार या विदाउट काउंटिंग आप 5 मिनट या 2 मिनट के लिए भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको उस पानी में देखिए अफर्मेशन देना है कि अब हमारा रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा होता चला जा रहा है, प्यार भरा होता चला जा रहा है, अब हम एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बन चुके हैं। ऐसा बोलने के बाद इस पानी का छिड़काव अपने बेडरूम में कर लेना है और बाद में ये पानी आपको खुद भी पीना है और अपने पति को भी पानी ये पीने के लिए दे देना है। आप चाहें तो मिक्स करके भी ये पानी दे सकते हैं। अगर आपके पति सपोज बाहर रहते हैं तो आप उनके नाम से ये खुद भी पी सकते हैं। ये वाली जो रेमेडी है ये आप जितनी मर्जी आए उतने आप ये फ्राइडेज कर सकते हैं आपकी इच्छा अनुसार। सेकेंड रेमेडी जो करनी है वो है लाल धागे का उपाय। लाल धागे आपको एक ले लेना है और उसको फ्राइडे वाले दिन आपको तैयार करना है। मतलब सिंपल आप एक लाल धागा अपने आगे रख लेंगे और जो मैं मंत्र आपको बताने जा रही हूँ इस मंत्र का जाप आपको एक माला करना है या अपने विदाउट माला टाइम के अनुसार आप ये कर सकते हैं। उसी धागे में आप ये पॉजिटिव अफर्मेशन देंगे और इस धागे को आपको क्या करना है, आपका जो बेडरूम का जो दरवाज़ा है वहां पे अगर हैंडल है तो उसको बांध देना है, या अपने अलमारी के हैंडल पे इसको आपको बांध देना है। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो आप अपने नीचे, मतलब ये आपका जो मैट्रेस है, ठीक है, उसके नीचे, गद्दे के नीचे या आपके हस्बैंड के मैट्रेस के नीचे आप इसको रख सकते हैं। इसको हर महीने आपको चेंज करना होगा। पुराने वाले को आप क्या करेंगे, या तो मिट्टी में डाल देंगे या पानी में आप डाल देंगे, ठीक है, नया बना के आप रख देंगे। अगर महीने महीने पॉसिबल नहीं है तो आप हर तीन महीने में या छह महीने में भी इस लाल धागे को आप तैयार कर सकते हैं, कितना भी बड़ा आप ये ले सकते हैं। अब जो मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, इस मंत्र को आपको बोलना होगा जब लाल धागा आप ये तैयार कर रहे होंगे। ओके, इसको आप चाहें तो वैसे तो कोई भी दिन भी आप कर सकते हैं, नहीं तो फ्राइडे वाले दिन भी आप इसको तैयार कर सकते हैं। मंत्र होगा ओम क्लीम कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय नमः। बस इस मंत्र का आपको जाप करना होगा। लास्ट रेमेडी मैं आपको बता रही हूँ पैसे से रिलेटेड। पैसे की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, कर्जे में आप डूब चुके हैं या आपकी इनकम नहीं बढ़ रही, एनीथिंग रिलेटेड टू पैसा, आप चाहते हैं कि इनकम आपकी बढ़े तो उससे रिलेटेड आप ये रेमेडी कर सकते हैं। और ये सब रेमेडी जो भी मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रेमेडीज़ हैं, ठीक है। तो उसमें से पहली रेमेडी है कि तुलसी के पौधे के आगे आपको घी का दीपक जलाना है शाम के वक्त। ये डेली अगर आप अपने फॉलो करते हैं रिचुअल में तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर डेली आप नहीं कर पाते तो एटलीस्ट वंस अ वीक तो आप ज़रूर से कीजिएगा। अपने हाथ से तुलसी के पौधे में आप ज़रूर से रोज पानी दीजिए और उसमें आप जो भी आपकी इच्छा है वो बोलते हुए आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान दीजिएगा कि जब भी पीरियड्स आए तब आपको तुलसी के पौधे में पानी नहीं डालना है, आप किसी और से डलवा सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि देखिए संडे वाले दिन भी आपको तुलसी पौधे को नहीं छूना होता है, लेकिन अगर मान लो कि आपके यहाँ बहुत ज़्यादा ड्राई वेदर है या इस तरीके से हॉट वेदर है, आपको लगता है कि तुलसी का पौधा थोड़ा सूख रहा है, तो आप थोड़ा सा पानी उसमें डाल सकते हैं, लेकिन बिना टच किए। Okay, in case of emergency आप वो ऐसा कर सकते हैं। ये आप कितने दिन भी कर सकते हैं जब तक आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो जाती। सेकेंड रेमेडी जो यहाँ पे आपको करनी है, आपको क्या करना है, थोड़े से अक्षत यानी कि आपको चावल ले लेने हैं, कोई भी चावल आप ले सकते हैं, और थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, दोनों को मिक्स करेंगे। और जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ, ये मंत्र बोलने के बाद आपको महालक्ष्मी के आगे यानी कि माता लक्ष्मी के आगे आपको ये जो चावल हल्दी वाले ये आपको फ्राइडे वाले दिन उनके आगे चढ़ाने हैं। घर में ही आपको ये करना होगा। लेकिन मान लो कि आपके आगे माता की मूर्ति नहीं है या फोटोग्राफ नहीं है तो उनके नाम से ही आप ये घर पे रख सकते हैं। नेक्स्ट दिन आप इसको पौधे के अंदर डाल देंगे। वो मंत्र है ओम ह्रीम क्लीम श्रीम महालक्ष्मी नमः, ठीक है। इस मंत्र का जाप भी आप चाहें तो एक माला कर सकते हैं या विदाउट माला भी आप इसको कितने भी काउंटिंग तक कर सकते हैं। इसको दिल से कीजिएगा, हर फ्राइडे फ्राइडे आप इसको कीजिएगा, परिवर्तन जरूर से आपके जीवन में आएगा। ये दो रेमेडीज मैंने आपको बताई है, आप कोई भी एक भी कर सकते हैं आपकी इच्छा अनुसार, जरूर नहीं कि आप ये दोनों ही करें।
आज की मैंने आपको जो भी रेमेडीज़ बताई, इसमें से कौन सी रेमेडीज़ आप करने वाले हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे ये भी बताइएगा कि ऐसी कौन सी प्राचीन रेमेडी है जो आपको पता है या जो आपके घर में कोई पूर्वज फॉलो करते थे। इससे मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी होगी, साथ ही साथ जो बाकी व्यूवर्स हैं उनको भी इसके बारे में पता चलेगा, तो सभी का भला भी होगा। तो वो ज़रूर से नीचे कमेंट करके बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। चैनल अच्छा लगे तो Subscribe भी ज़रूर से कर लीजिएगा। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप मस्त रहें, खुश रहें, अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।